हलो मित्रों जैमातादी मित्रों आप सभी को बता दें कि आने वाला 48 घंटा आप लोगों के जीवर में जो बड़ी घटना होने वाली है सुनकर आप सभी के रोंग्टे खड़े हो जाएंगे जी हां दोस्तों आप सभी को बता दे कि आप कट घरे में खड़ा होना पड़ेगा समय रहते हो जाएं सद्धान अन्य था अगले 48 घंटों में आप सभी का जीवन राजा से रंक की और जा सकता है दोस्तों इसके पीछे बहुत ही बड़ा सड्यंत रहें जिनके बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं चाहें आप हमें कितना भी रोकने की गुशिस कर लो लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको वह सच्चाई बताने वाले हैं जिन से आप अभी तक अंजान हैं किस प्रकार से लोग आपको खुस होना नहीं देख सकते किस प्रकार से आप हमेशा दूसरों के गलतियों की सजा भोगते हो और एक सब्द में कहें तो आपकी माथे पर हमेशा दूसरों का इलजाम थुपने का प्रियास किया जाता है जी हां दोस्तों इसलिए हम आप से विसे निवेदन करेंगे कि सच्चाई बताने में हमारा सहयोग चरूर कीजिएगा और जीवन की कीमती समय को निकाल कर इस विडियो को अंततक ध्यान से एक बार जरूर देखे जी हां दोस्तों यह कोई साधारन बात नहीं है यह बहुत बड़ी बात है जो मैं आप से दावे के साथ कह रहा हूँ और यह बात मैं ऐसे ही तावे में नहीं कह रहा गहरी सोध और अध्यन के बात यह मैंने यह बाते सारी पता लगाई है और विडियो के रूप में आपके सामने पेस कर रहा हूँ तो इसके लिए इस बिसे पर बात करेंगे साथ ही मा भदरकाली के सच्चे भक्त पूरी भक्ती भाव के साथ माता को याद करते हुए कमेंट बॉक्स में जै मादुर के अवस्ते लिखें मा मेरी रक्षा करो मा मेरे संकटों को दूर करो मा भदरकाली मेरी रक्षा करो जरूर लिखेगा और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दीजेगा मा भदरकाली आपके उपर हमेशा किर्फ़ा बनाए रखेंगी और इसी के साथ मा दुरगा जिनके भी साथ होती हैं उनका कोई भी बाल पाका नहीं कर सकता तो दोस्तों इसलिए जरूर कमेंट कर दीजेगा तो आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो में हम बात करते हैं आपके जीवर में धहन क्यूं नहीं आ रहा क्या वज़ा है इस बात की क्या वज़ा है कि आपके धहन संपत्ति को किसी ने बांध दिया है या आपको किसी की पूरी नेजर लग गई है या फिर आपके किस्मत ही खराब चल रही है हम धीरे धीरे हर फोइंट पर विस्तार से बात करने वाले हैं हर बात को बहुत कहराई से समझाने वाले हैं इसलिए वीडियो में अन्त तक जुड़े रही है दोस्तों एक खास बात हम आप से भी कहना चाहेंगे हम जो भी जानकारी आप सभी के लिए लाते हैं बहुत चानवीन करने के बाद बहुत पता लगाने के बाद लाते हैं और इस अध्यन में इस सोध में बहुत मेहनत करना पड़ता है और इन सभी के लिए हम आपचे कुछ भी नहीं चाहते हैं ये सारे free of course आपको मिल रहा है फरन्तु आपचे हम इतना सा निवेधन करते हैं कि आप चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ हमारे family का हिस्सा बन जाएं बस इतना ही हम आपचे चाहते हैं इसलिए आप अगर पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आप चैनल को सस्क्राइब कर लें बहुत सारे लोग देखते हैं पर वो चैनल को सस्क्राइब नहीं करते हैं तो आप से अनुरूद है आप चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे दोस्तों हम काफी समय से देख रहे हैं कि आपकी रासी के जितने भी जातक हैं इस्तरी जातक पुरूफ जातक हैं वो अपने जीवन में बहुत जादा प्रिसान हैं दुखी हैं बार-बार इन लोगों को प्रिसानियों का सामना करना पड़ रहा हैं कई कश्ट जेलने पड़ रहे हैं और बहुत से ऐसे जातक हैं जो हमसे लगातार प्रसनली सवाल करते हैं प्रसनली हमसे बाते बताते हैं कि हमें मेहनत करने के बाद भी शफलता प्राप्त क्यों नहीं हो रही हमारे पास धन संपत्ती क्यों नहीं आ रहा या अगर कहीं से धन आता भी है तो रुकता क्यों नहीं है हमारे कामधंदे सब ठब क्यों पड़ रहे हैं नए कामधंदे जो शुरू होते हैं उन्में भी अच्छे संकेत क्यों नहीं मिलते हैं नोकरी में बहुत परिसानिया बहुत समसाएं क्यों आती हैं और कम उम्र के जातक को भी नोकरी नहीं लग पा रही है बेरुजगारी बहुत परिसान कर रहा है पारिवारिक महौल भी अच्छा नहीं चल रहा परिवार में बहुत अधिक नकरात मकता लडाई जगडे दोसा रोपन क्यों हो रहा है और यहां तक की लवलाइफ भी विल्कुल परबाद सी हो गई है क्या इसका कारण है क्यों इतनी परिसानी हो रखी है इन सभी प्रकार के सवालों के जबाब इस रासी के जातक हमेशा ढूंडते हैं और हमें हमेशा प्रस्ण करते हैं और आप भी इसी तरीके के सवालों से बहुत परिसान हैं मुझे पता है इन सवालों के सही सटीक जबाब अब तक आपको प्राप्त भी नहीं हो पाएं हैं तो हम आपचे कहेंगे कि वीडियो को पूरा देखना है आपको आज हर समस्या का समधान प्राप्त होने जा रहा है आपका जीवन आपके अनुकूल हो जाएगा सुन्दर हो जाएगा सबसे पहले हम आपको बता दे कि आपकी जो ग्रह इस्तिती है वो काफी अच्छी चल रही है काफी कुशल मंगल है यानि ग्रहों के इस्तितियों की वज़़ा से आपको कोई प्रिसानी नहीं आ रही है जी हाँ दोस्तों आपको आस्चर्ज होगा और यह आवस्ची ही आपके लिए चोकाने वाली बात होगी लेकिन तब भी हम आपके कह रहे हैं कि ग्रहों की और से आपको कोई प्रिसानी नहीं है फिर आपके मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि फिर आखिर कौन सी वज़ा है जब ग्रह नहीं है तो कौन आपको प्रिसान कर रहा है क्यूं आपके जीवर में इतनी संकट आ रही है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि हमारे जीवर में जो संकट आते हैं वह न केवल ग्रह दोस्ट से होता है बलकि इसके और भी कई सारे कारण होते हैं कुछ हमारे द्वारा की गई गलतियों की वज़ा से हमारे उपर संकट आते हैं तो कुछ हमारे इस्वर तै करते हैं जो हमारे पिछले जन्मों के प्रारंब पर आधारित होता है और हम गलतियां स्वेंग करते हैं तो हमारे जन्व में आने वाले सुख सुबधाएं और अच्छे समय को रोग देती हैं, लेकिन दोस्तों आपका आने वाला समय बहत चमतकारी है, बहती खुसियों से भरा है, इस बात का हम आपसे वादा कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे, तो आपके जिन्दगी पूरी तरह से बदल जाएगी, आपके दुनिया पूरी तरीके से खुसियों से भर जाएगी, जी हाँ दोस्तों, पर अब बात करते हैं कि वा कौन सी गलती है, जिसकी वज़ा से इ जंकट कटते ही नहीं है, और ऐसी कौन सी आदत है, गलती हैं, जिनकी वज़ा से बार बार आपको घाटा मिल रहा है, लाब होने की जगह धानी हो रही है, धन प्राप्ती की जगह धन की हानी हो रही है, धन लाब, धन प्राप्ती हो नहीं नहीं पा रहा, लोग हमेशा आप तो अपको धोखा दे रहे हैं। बार-बार आपका पैसा कही न कही अटक जाता है, फस जाता है। काम-धनधा भी ठीक से नही चल पाता है। और कई बार तो ऐसा भी देखा गया है कि लोग आपको अक्तर धोखा दे देते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम जानते हैं कि धोखा खाने के बाद लोगों को कैसा महसूस होता है, कैसा लगता है, उस पर भी यदि कोई अपना हितेसी जानने वाला, जिस पर की हम बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं, वही अगर धोखा देदा हैं, तो और भी ज़्यादा बुरा लग लेकिन यदि कोई अपना धोखा दे दे तो फिर कैसी बात होगी वह सहन करने के योग भी नहीं होता तो दोस्तों इसके लिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि वह कौन सी गलती है जो आप हमेशा दोहराते रहते हैं तो सबसे पहली गलती हम आपको बताने जा रहे हैं सबसे पहली गलती आपकी यह है कि आप अपने आसपास अपने घर परिवार में एक नकरात्मक वातावरन बना कर रखते हैं और हमेशा एक सकरात्मक वातावरन हमेशा नकरात्मक चीजों को आकरसित करती हैं इसलिए आप प्रेसानियों से घीरे रहते हैं यह नकरात्मक वाता कापू नहीं कर पाते हो यहां तक कि आपके अंदर एहंकार की भावना भी पाई जाती है जो आपके लिए बहुत खतरनाग है आपके लिए एक नकरात्मक वातावरन तयार कर देती है यह आपकी बहुत बड़ी गलती है दोस्तों हम जानते हैं आप लोगों के जीबर में अपने कारिशत्र पर ही बीताते हैं दिन भर अपने कामों में वैस्त रहते हैं और अपने लिए भी समय नहीं निकाल पाते हैं शुकों और खुस्यों का आनंद का अनुबब ही नहीं कर पाते हैं जिसकी बज़ा से धीरे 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 आपके अंदर एक खिन्नस भाव पर आपको गुसा आना चाहिए उन पर आपका क्रोध न निकल कर यह ऐसी जगह निकलता है जहां इसे नहीं निकलना चाहिए यानि कि आपके अपनों पर आपके भाई बहनू शिरया माता पिता या फिर अपने जीवन साथी पर ही आप क्रोध करने रखते हैं और यही कारण मनता है जब आपके घर के लोग ही आपके लोग ही आपसे दूर होने लगते हैं भागने लगते हैं आपसे जूट बोलते हैं आपसे बचने की कोशिच करते हैं जिससे आपके घर में एक नकरात्मक वातावरन तयार हो जाता है और यह वातावरन ही आपको आपक सफलता प्राप्त करने से रोकता है जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों हम आपको सलह देंगे कि आपको अपने घर में किसी पर विक्रोध नहीं करना है सांति पुन खुशियों भरा माहौल बना कर रखिए आप ऐसा करपाने में सक्षम रहते हैं तो यकीन यकीन जानिए कि आपके जीवन में खुशियों की सुरुआत हो जाएगी आपकी सोभागे की सुरुआत हो जाएगी हमें तो अक्सर आपको बताया है और अब भी बता रहे हैं कि आपको सुभा भगवान सुर्यदेप को अर्द देना है और शान्दी की एक अंगूठी धारन करनी है अगर संभव हो तो जिससे आपका चंदर प्रबल होगा और आपका कुरोध शान्त होगा और रात्री को सोते समय आपको क्या करना है एक सिराहने पर एक लोटा जल भर कर अवस्य रखें जिससे आपका मंगल भी शान्त होगा और आपका बौधिक संतूलन भी बना रहेगा इससे आपके घर परिवार में शुक और शान्ती का वाहौल निर्मित होगा और आपके आसपास एक सकरात्मक उर्जा का निर्मान होगा दोस्तों यकीन मानिए कि छोटी छोटी बातों से ही आपके जीवन में इतने पड़े बदलाव आएंगे किसी चमतकार से यह कम नहीं होगा आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा हम जानते हैं कि आपके जीवन में बहुत कष्ट चल रहा है आप मानसिक और सारी दोनों ही इस्तियों में बूरी तरह से फसे खड़े हैं और बहुत ही परिसानियों से ग्रसित हैं लोग आपको बहुत परिसान करते हैं लेकिन इन सब बातों के बावजूद भी आपको ही जिम्मेदारियां उठानी होंगी और अपने घर के और अपने जीवन के संपुन वातावरन को बदल कर रखना होगा अपने मा के दुखों को अपने मा के कष्टों को कि कभी किसी को बताना नहीं चाहिए इसे किसी के सामने जाहिद नहीं करने चाहिए जब भी आप अपने घर में प्रवेश करें तो मुस्कूराते हुए प्रवेश करें घर के लोगों को अपनी और आकरसित करें उनसे प्रेम पुन बाते में करें लोग आपके नजदीक आएंगे आपको तरह तरह कि कुछ करने की कोशिस करेंगे और आप जो हैं उनकी चिकनी चुपडी बातों में आ जाते हैं फिर लोग आप से कुछ कारिक करवाने के लिए कहते हैं तो आप तुरंत ही बिना सोचे समझे तयार हो जाते हैं ऐसी इस्थिती में आपका सोचन होता है जी हाँ दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आप जो हैं लोगों के बातों में आ जाते हैं और बिना सोचे समझे ही उनके कारिक करने लग जाते हैं और ऐसे इस्टिती में आपका सोसन हो जाता है और लोग आपका दुर्ब्योग कर लेते हैं यकीन मानिए कि इसमें बाहर के लोग कम और आपके अपने ही लोग जादा सामिल होते हैं आपके अपने ही लोग आपको मुर्ख बनाते हैं आपके भावनाओं का लाब उठाते हैं और आपका सोशन करते हैं, आपसे केवलत इसलिए जुड़ते हैं, क्यूंकि आपके जेब में रुपिया होता है, जब आपका रुपिया पैसा समाब तो हो जाता हैं, तो आप कंगाल हो जाते हैं, तो आपसे अपने ही आपके दूरी बना लेते हैं, और आप देखते ही रह जाते हैं आपको इतना बड़ा जटका लगता है कि आप सोच भी नहीं सकते और आप अंदर से तूट जाते हैं आपका दिल तूट जाता है यहां तक कि कभी कभी यह भी देखा गया है कि जब आपका बुरा समय आता है तो आप कंगाल हो जाते हैं तो आपका प्रेमी, आपका हमदर्द, आपका जीवन साथी भी आपका साथ छोड़ कर चला जाता है यह भी आपके लिए बहुत बुरा समय होता है लेकिन रिष्टे नातों के मामलों में आपके जीवन में उथल पुथल हमेशा मची रहती है आपने जो सोचा नहीं हुआ वह अनुभव आपको रिष्टों में हमेशा एहसास में मिलता रहता है और इसमें आश्चर्च की बात तो यह है कि आप से आपके अपने धोखा देने के बाद भी हमेशा यही आरोप लगाते हैं कि आप रिष्टों को निभाना नहीं जानते हैं आपको गुसा बहुत आता है अपने क्रोध पर काबू नहीं कर पाए जिसकी वज़ा से आपके साथ कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आप अपने प्रेमी प्रेमी का जो है उनसे भी आप जपट पड़ते हैं और दो सारोपन करने लगते हैं और आपको बताना चाहेंगे कि आप जो हैं बहुत तकलीफ में हो जाते हैं और आप लोगों के जीवन की क्रोध ही ऐसा वज़ा है जिससे यह सारी प्रेसानिया खड़ी होती हैं लेकिन आप जो है इन सभी क्रियाओं को अपना हग समझ कर करते हैं परन्तु दूसरे आप पर आलोप लगा देते हैं आप से दूरी बना लेते हैं दोस्तो हम जानते हैं आप बेहद ही नर्म दिल के इनसान हैं आप किसी को तकलीफ में देख नहीं सकते हैं जब भी आप किसी को तकलीफ में दुख में देखते हैं तो आप तुरंत इसको मदद करने के लिए खड़े हो जाते हैं चाहे वह इंसान आपका अपना हो या फिर आपका पराया दोस्तूं मैं जो बाते बता रहा हूँ उसे आप गौर से सुनियेगा और अपने अंदर महसूस करियेगा कि कही न कही ये आपके जीवन में हो रहा है ठीक है आप दूसरों की मदद करते हैं सब की मदद करते हैं अपनी इच्छा अपनी छमता अनुसार कभी कभी तो आप अपनी छमताओं से भी जादा करते हैं यदि आपका अपना कोई आप से मदद मांगे तो आप आधी रात को भी उसकी मदद करने के लिए तयार हो जाते है जी हाँ दोस्तों लेकिन ऐसा देखा गया है जब आपका समय बुरा आता है और आपको ज़रुत पड़ती है तो आप यदि लोगों से मदद लेने की कोशिश करते हैं रुपए पैसे मांगते हैं उधार मांगते हैं तो आपको कोई भी मदद नहीं करता है नहीं किसी प्रकार से आपकी धन संपत्ति की और से मदद की जाती है यहां तक कि ऐसा भी देखा गया है कि कई बार होता है ठीक है ना एक बार नहीं कई बार होता है कि आपको अपना ही आपके साथ चलकपट करता है और आपके अपने होने का दिखावा करता है और आपके जीवन में सिर्फ और और सिर्फ आपके स्वार्थे से जुड़ा होता है और आपसे अपने अपने आप दूर हो जाते हैं आपको अनाप सनाप बोलते रहते हैं आपके जीवन में आरोप परतियारोप चलता ही रहता हैं आप उनसे क्या मदद मांगोगे वही आपसे मदद मांगते हैं और जब नही खराब हो जाता है आपके सबसे बड़े दुखों में से एक दुख यवी है कि आपकी रिष्टे सिर्फ आपके स्वार्थ देखते हैं अपना मतलब सीधा करके आपसे दूर हो जाते हैं दोस्तों अब आपको अपने मन को थोड़ा कठोर करना होगा और इस बात का पता लगाना होगा कि कौन से ऐसे लोग हैं जो आपके अपने होने का दिखावा करते हैं जी हाँ अपने होने का दिखावा ये भी आपको देखना होगा दोस्तों यह बात तो आपको पता ही लगानी होगी क्योंकि यह कोई और आपको किसी भी कीमत पर बता नहीं सकता किसी भी हालत में पता नहीं लगा सकता यह आपकी अपनी अनुभवव पर अधारित होगा ज़िए आपका किसी व्यक्ति के साथ किसी रिष्टे में अच्छा अनुभव है तो वह आपका अच्छा रिष्टेदार है तो वह आपका अपना है और सबसे बड़ी पहचान यही होती है दोस्तों कि जो हमारे बुरे समय में साथ देता है वही हमारा अपना होता है इस दुन आया ही अपना हुआ और वह रिष्टेदार आपका दुस्मन हुआ इस बात को जो है आपको याद रखना है और एक चीज आपको और याद रखनी है एक बार जिस इंसान ने आपको धोखा दे दिया उसे आपको हमेशा के लिए दूरी बनाया रखनी होगी जी हां मैं जो कह र वैसा ही वरताव करेगा आपको धोखा देगा तो दुबारा दुखी होने से बहतर है कि आप उस इंसान को पहचान ये और उनसे दूरी बना लीजिए हां दोस्तों तो आगे वीडियो में हम आपके प्रेमी जीवन के बारे में बात करेंगे और नोकरी के बारे में भी बात करेंगे जी हां दोस्तों हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने सच्चे प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं और यदि आपके प्रेम जीवन में किसी प्रकार की समस्या चल रही है तो उसे समस्या को कैसे आप दूर कर सकते हैं यदि आपकी नोकरी अच्छी नहीं चल रही है या फ बताएंगे उपाई भी बताएंगे तो आप वीडियो को देखिएगा अंत तक ठीक है वीडियो थोड़ी से लंबी होगी आपका समय जरूर लूँगा लेकिन आप देखिएगा ठीक है यदि आपकी नौकरी अच्छी नहीं चल रही है और या फिर नौकरी ही नहीं लग रही ही या फिर से टूट जाते हैं यानि आप अंदर से सब्र नहीं रखते हैं आपकी बहुत बड़ी गलती है इस वज़य से आप बिना सोचे समझे जल्दबाजी में बहुत सारे कारिसे कर जाते हैं जिनका हार जाना आपको बाद में बहुत पेस्ताना पढ़ता हैं आप आज आप कहीं और ही होते हैं जी हाँ दोस्तों आप विचार करके देखिए कि आपको सवर का साथ देना आप लोगों के जीबन में कितने महत्पुन हैं आपकी रासी में एक अजीव सी बात पाई जाती है कि कुछ लोगों में इतना अधिक सवर होता है कि वह उन चीजों को भ विचार करते हैं कि उनका अच्छा समय आकर भी चला जाता है कोई भी पड़ा मोका उनके सामने से गुजर जाता है उसका लाब भी नहीं ले पाते हैं दोनों प्रकार के गुन आपकी रासी में पाई जाती है या तो आपके अंदर सब्र बहुत कम है या फिर आपके अंदर सबर रखकर कुछ जादा ही है दोनों ही इस्तियां खराब है इस इस्तिती में आप जल्दबाजी में कारिक कर जाते हैं और दूसरी इस्तिती में आप सोच विचार करते ही रह जाते हैं यानि मोके का लाब सही से उठा ही नहीं पाते हैं तो दोस्तों कमेंट अगर के जाए गया कि आप किस तरीके के इंसान हैं कि आप जल्दबाजी में फैसले लेते हैं या फिर आप जादा ही सूच विचार करते हैं किस प्रकार के इंसान आप हैं कमेंट करके अवस्य बताईए और ऐसा देखा गया है कि इस रासी के जादक जब भी कोई नया काम शुरू करत हैं तो उन्हें सफलता पाने में कुछ जादा ही ललक होती है और इस ललक के चलते वह जल्दी-जल्दी सभी काम को निप्टाना चाहते हैं फैसले लेते हैं और कारुबार में जल्दी से जल्दी उंचाई उपर तक जाना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आपको समझना होगा में शमय लगता है इनको भी फलदार पेड़ बनने में शमय लगता है एक छोटा सा पेड जब बला बनता हैं तब ही वह फल देता है यदि चोटे चोटे पौधे को भी कितना भी आप सीज़ दो कितना भी पानी दे दो वो फल नहीं देगा उसमें समय लगेगा तो सबर एक सही समय पर सही मात्रा में किया गया सबर ही आपको सफलता परदान करता है जिससे हमें भी सही फैसले लेने का अवसर्फ राप्त होता है और बुद् उसमें थोड़ा सा समय दे और सबर के साथ काम करें बताने को बहुत कुछ है बताते बताते वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी कि आप देखते रहे जाओगे मैं जो भी बता रहा हूं एक स्रीज चला रहा हूं अपने चैनल पर तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ल अगली वीडियो में आपकी और भी कई सारी बातों को बताऊंगा तो नेक्स पार्ट टू को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए इसमें मैं कुछ उपाय बता देता हूं ठीक है उपाय को आप कर लिजिएगा अगर नोकरी नहीं लग रही है नोकरी म में कर्ष्ट हो रहे हैं वैसे में आपको क्या करना है वह सुनिये मित्रों हमारे रोजगार धन संपत्ती से जुड़ागर सुक्र है और यदि हमारे जीवन में सुक्र नीज का रहेगा या फिर सक्तिहीन रहेगा तो यह हमें उतनी धन संपत्ती या उतना धन नहीं दे सकता यह हमें हमेशा धन संपत्ति और रोजगार से सम्मंदित प्रिसानियां पेडित करती रहेंगी तो आपको करना क्या है कि आपको सुक्र से सम्मंदित उपाय करने होंगे इसके लिए आपको सुक्रवार को वृत रखना प्रारंभ करना होगा सुक्रवार के दिन सफेद चीजों का दान करना होगा छोटी कन्याओं को जिनकी उम्र 9 साल से कम हो ऐसी 5 कन्याओं या 11 कन्याओं को मिठी खीर खिलानी होंगी और उन्हें कुछ सफेद चीजें सफेद वस्तुएं दान करनी होंगे जैसे कोई सफेद रुमाल सफेद वस्त्र ये सब दान करने होंगे बस इतना करने मातर से आपका सुक्र मजबूत हो जाएगा और यदि आप उनको समय मिले तो साम के समय मसलियों को भी दाना चुना दे मतलब आप दाना जो है वो डाल दे मसलियों को ऐसा करने से आपका जो है सुक्र मजबूत उसे छुटकारा भी आपको मिलने लगेगा और यह बहुत ही सक्तिसाली उपाय है सरल है लेकिन बहुत सक्तिसाली है इन उपायों के जरिये आपके जीवन की सभी समस्याओं को आप दूर कर सकते हैं तो हमने आपको विडियो में सब कुछ विस्तार से समझाया है यदि आपने जानकारी पसंद आई और नेक्स्ट पार्ट को देखना चाहते हैं तो कमेंट कर दिजिएगा जिसमें कि मैं आपके जीवन के और गहरी सोध करूंगा और अलग-अलग विस्तियों पर आपको बताऊंगा तो नेक्स्ट पार्ट के लिए कमेंट किजिएगा पार्ट टू प अब भी सस्क्राइब कर लिजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्ची सरधा के साथ जै मादुरुगा पूरे भक्ति भाव के साथ लिखिएगा इसी के साथ मादुरुगा आपकी रक्षा करें मा आपके सभी कष्ट को दूर करें और आपके जीवन में सुक्ष संब्रदी जै मा बिंदु आसती है